है कि आज हम बात करने वाले हैं वर्चौल अधार आइडी की आप इसे कैसे जंडरेट कर सकते हैं यह मापको सिखाने वाला हूं इस वीडियो में तो सबसे पहले हमें उपन करनी है आधार की वैफसाइट जैसे ही आप इसमें टाइप करेंगे आधार या या यू आईडी है तो यह एक पेज ओपन करेगा इसका फर्स लिंक आप ओपन कर लिजेगा तो आप आधार की वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे अब इसमें यह देखिए कि यहाँ पर हम मैनूज दिये हुए हैं यहाँ पर इसी के नीचे सबसे लास्ट में वहाँ पर आप्शन दिया गया ह वर्चुल आईडी वी आईडी जनरेशन यह वर्चुल आधार के लिए इससे आप वर्चुल आधार जनरेट कर सकते हैं यह एक तरह की मास्किंग है उसको औरिजल आधार को छुपाने के लिए अब यहाँ पर डालेंगे आधार नंबर जैसे कि मैं टाइप कर देता हूं म जैसे ही मैं समिट करूँगा तो यह एक OTP सेंड करेगा मेरे रिजिस्टर मॉबाइल नंबर पर अब मेरे रिजिस्टर मॉबाइल नंबर से मैं वो OTP यहाँ पर डालूँगा यहाँ पर OTP डालने के पाद यहाँ पर दो ऑप्शन दिखते हैं कि आपको VID जनरेट करना है यह रिट्रीव करना अगर आपके पहले से बनी ही है तो आप उसको रिट्रीव कर सकते हैं और अगर आप नई बना रहे हैं तो उसको जनरेट कर सकते हैं अब ही जैसे की मेरे मुबाइल पर OTP आ जाएगा तो मैं इसमेट बटन है कि यहां कैसे generate होती है अभी मैं mobile पर चेक करता हूँ यह mobile पर मेरा OTP आ गया मैं इसको input कर रहा हूँ input करने के बाद देखीगा नीचे submit button है submit button पर click करा और यह submit button पर click करने के बाद यहां पर message आ गया कि your vid number successfully generated and sent to a registered mobile number अब मुबाइल पर मैं कुछ चेक करना रहेगा मुबाइल पर अपन चेक कर लेते हैं कि कैसा होता है यह virtual ID इसमें क्या खास है और कैसा है यह आगे मेरा मुबाइल पर message और यह देखी लास्ट में generate हो गया नाम आ गया और टाइमिंग और यह virtual ID generate हो गई यह व